सो Guys मेरे पास बहुत सारे स्मार्टफोन हमेशा ही होते ही हैं और आप लोग बार बार मुझसे पूछते रहते हो कि भाई ये बजट में कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा, ये बजट में कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा। तो हमने सोचा कि भाई देखो कैसा है कि बहुत सारे स्मार्टफोन रहते हैं और सबका अलग अलग बजट होता है, सबको अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। तो मैंने ऐसा सोचा हूँ कि भाई अब से हर महीने के स्टार्टिंग में हम एक वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर हम सबको सजेस्ट करेंगे कि ये प्राइस में ये फ़ोन फिलहाल ये मंथ में बेस्ट है, ये पर्टिकुलर प्राइस में, और सारे प्राइस में कवर करने वाला हूँ। लाइक पाँच हज़ार से लेके पूरा एक लाख डेढ़ लाख तक के जो भी प्राइजेस हैं सब प्राइसेस कवर करेंगे और आपको बताएंगे भाई best phone कौन सा है। सो ही वो guys, my name is Zahir and this is the best smartphone you should buy in the budget that you have. So let's begin. So भाई हम लोग बात करते हैं best smartphone. हम लोग सस्ते से शुरू करेंगे और महंगे की तरफ जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार के बीच की कैटेगरी की बात करते हैं। तो उसके अंदर मेरे पास यहाँ पर चार स्मार्टफोन है एक्चुअली में। तो सबसे पहले भाई ये रियलमी का सी ट्वेंटी है जिसके अंदर हमको जी थर्टी फाइव देखने को मिलता है। डिसेंट फोन है, सात हज़ार दो सौ तीन सौ रुपये का है, लेकिन थोड़ा सा क्या दो जी बी रैम होने की वजह से मेरे को ये रिकमेंड करने का मन नहीं होता है। थोड़ा सा आप बजट बढ़ा के आप ये वाला फ़ोन परचेज कर सकते हो। ये नौ हज़ार रुपये का फिलहाल मिल रहा है। इसके अंदर जी एटी फाइव प्रोसेसर है, four sixty four and single camera setup है, काइंड ऑफ आप बोलोगे फिंगरप्रिंट स्कैनर सब कुछ है, छः हज़ार एम एच Battery है। बहुत ज़्यादा तगड़ा फ़ोन है ये प्राइस में, लाइक नौ हज़ार रुपये में जी एटी फाइव के साथ में। मतलब अगर आपका दस हज़ार के नीचे का बजट है ना तो आप बिंदास ये फ़ोन को परचेस कर सकते हो। और साढ़े आठ हज़ार रुपये का ये भी मिलता है हमको इन्फिनिक्स का, लेकिन इसमें जी थर्टी फाइव है, बड़ा डिस्प्ले एंड ऑल। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग Realme Narzo 30A की तरफ जाएं। ये Narzo 30A है, बहुत अच्छा फ़ोन है। और अगर आपको इससे ज़्यादा अच्छा कैमरा वाला चाहिए और सब कुछ अच्छा ही चाहिए तो भाई आप Redmi 9 Prime की तरफ भी देख सकते हो। पोको एम टू बेसिकली जो था वो Redmi 9 Prime साढ़े नौ हज़ार रुपये में, वो भी जी एटी की प्रोसेसर के साथ में, जी एटी या जी एटी फाइव प्रोसेसर के साथ में मिल रहा है। वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है, तो आप इसके बजाय वो भी कंसिडर कर सकते हो। और उसमें तो फुल एच डी प्लस वाली स्क्रीन है, साढ़े नौ हज़ार में वो best phone मैं बोलूँगा आप लोगों के लिए। और उसके बाद अगर हम थोड़ा और बजट बढ़ाएं अपना, लाइक दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में जाएं तो भाई यहाँ पर थोड़ा माहौल गर्म हो जाता है। यहाँ पर हमको एक सैमसंग का एम ट्वेल्व मिलता है, पोको एम थ्री मिलता है। देखो पोको एम थ्री बहुत अच्छा है भाई दिखने में, लेकिन सिक्स सिक्सटी टू प्रोसेसर है, अच्छा डिस्प्ले है, फिंगरप्रिंट स्कैनर वगैरह, Battery लाइफ वगैरह बहुत अच्छी है। लेकिन थोड़ा सा ना मतलब मी आई की वजह से थोड़ा क्रिपलिंग लगता है, इसके लिए मेरे को ये सजेस्ट करने से डर लगता है। लाइक ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास आता है तो मेरे को थोड़ा सा ये सजेस्ट करने को डर लगता है टू बी ऑनेस्ट। और अगर आपके पास पैसे है, लाइक आपको आपको इंडियन कंपनी वाला फोन चाहिए तो आप माइक्रोमैक्स इन नोट वन परचेज कर सकते हो भाई, ये प्राइस में बहुत अच्छा है। और ये सैमसंग का एम ट्वेल्व है, ये भी अच्छा फोन है, ऐसा नहीं बोलूंगा बुरा है, लेकिन नाइनटी हर्ट्ज डिस्प्ले के साथ में जो इसका प्रोसेसर है वो इतना खास नहीं है। तो अगर आपको हैवी काम करना है तो भाई ये फोन आपके लिए नहीं है, डिसेंट काम करना नॉर्मल तो आपके लिए है। लेकिन अगर आपका बजट लाइक ग्यारह बारह हजार रुपए है तो भाई उस प्राइस में मेरी क्लियर रिकमेंडेशन रहेगी Redmi Note 10। इसके अंदर हमको Snapdragon 678 प्रोसेसर देखने को मिलता है, फुल एच डी प्लस, जी हाँ 1080p AMOLED display देखने को मिलता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में है, बहुत तगड़ा फोन है। लाइक इससे अच्छा डिस्प्ले वाला फोन आपको ये प्राइस में नहीं मिलने वाला। फिलहाल साढ़े बारह हजार रुपए का प्राइस है और आपको बैंक डिस्काउंट भी मिलेगा। तो ये फोन आपको बहुत सस्ते में मिलेगा और भाई बहुत अच्छा फोन है। लाइक पांच सौ रुपया उन लोगों ने बढ़ा दिए, क्या रीजन से बढ़ाए फिर मेरे को ये नहीं समझ आ रहा। पांच हजार M H battery, thirty three watt fast charger, overall package. अगर आपका दस से पंद्रह हजार के बीच में बजट है तो आप ये फोन बिंदास कंसिडर कर सकते हो, आंख बंद करके, पूरा मेरा रिकमेंडेशन है। और Realme 8 भी वही ऑप्शन में आता है, आपको Realme 8 भी वही प्राइस में मिल जाएगा साढ़े तेरह हजार रुपए के आसपास, ऑफर वगैरह लगा के। नहीं तो इसका जो कॉस्ट एक्चुअल वो तो पंद्रह हजार है, लेकिन भाई साढ़े तेरह हजार में अगर आपको मिलता है तो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत फोन है और इससे कैमरा इसका ज्यादा इंप्रूव्ड है, तो मैं ये डेफिनेटली आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। तो पंद्रह हजार के नीचे Redmi Note 10 and Realme 8 आप कंसिडर कर सकते हो। पंद्रह हजार के ऊपर बढ़ना चाहो तो अगर आपको 5G फोन लेना है तो आंख बंद करके भाई Realme Narzo 30 Pro ले सकते हो। इसके अंदर हमको Dimensity 800U processor देखने को मिलता है, बहुत ज्यादा तगड़ा प्रोसेसर है, 120 हर्ट्ज का आईपीएस डिस्प्ले है। ये मैं एक कौन बोलूंगा, लेकिन जो प्रोसेसर है वो बहुत अच्छा है। लेकिन एक 5G अगर आपको चाहिए, इसके कैमराज भी डिसेंट है, अल्ट्रा वाइड कैमरा भी दिया हुआ है। अनलाइक that Realme 8 5G, उसको तो बिल्कुल भी कंसिडर मत करना। उसके अलावा अगर आपको खाली 5G चाहिए, 5G कंसिडरेशन आपका बीस हजार के नीचे, पंद्रह हजार के, सोलह हजार के पास, सोलह हजार रुपए का ये फोन आपको मिल जाएगा। बहुत सही फोन है भाई, ये फोन आप बिंदास कंसिडर कर सकते हो, Realme Narzo 30 Pro। एंड उसके बाद अगर आपका थोड़ा बजट है, 5G से बिल्कुल भी मतलब नहीं है, आपका पंद्रह हजार से लेके बीस हजार के बीच में बजट है, आंख बंद करो Redmi Note 10 Pro buy कर लो भाई, कोई भी रिग्रेट नहीं होने वाला। हैंड्स डाउन best phone है ये बजट में। लाइक बहुत तगड़ा Snapdragon 732G processor, 120 hertz super AMOLED display, जबरदस्त cameras, fast charging, battery life एकदम कड़क, एक नंबर आइटम है भाई। अगर आपका बजट है सोलह हजार रुपये तो आंख बंद करके आप ये परचेस कर सकते हो। Realme 8 Pro भी है ये प्राइस में, लेकिन मैं ये फोन को रिकमेंड नहीं करूंगा भाई, क्योंकि इसके अंदर सिक्सटी हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले है, वो थोड़ा एक मज़ा नहीं आया यार। तो Redmi Note 10 Pro superb. और अगर आपको गेमिंग करनी है, लाइक आपको सिर्फ और सिर्फ गेमिंग करनी है और आपका ज़्यादा चीज़ें आपको मन में नहीं रखना है, तो भाई आप ये POCO X3 Pro purchase कर सकते हो। यही प्राइस के आसपास उन्नीस हज़ार रुपये का ये फ़ोन है। और इसके अंदर हमको कौन सा प्रोसेसर मिलता है? स्नैपड्रैगन 860 भाई। तो गेमिंग का किंग जो है बीस हज़ार रुपये के नीचे वो POCO X3 Pro है, नो डाउट्स इन दैट। तो अगर आपको खाली गेमिंग करनी है तो आप ये परचेज कर सकते हो। और Redmi Note 10 Pro Max भी है, लेकिन Redmi Note 10 Pro जहाँ पे है ना, वहाँ पर मैं मैक्स को कंसिडर नहीं कर सकता, क्योंकि उसका 108 मेगापिक्सल कैमरा, लाइक अगर आपको खाली कैमरास चाहिए, कैमरास में मेन इंटरेस्ट हो तो आप Realme 8 Pro या फिर Redmi Note 10 Pro Max देख सकते हो। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये प्राइस में सिर्फ और सिर्फ ये Redmi Note 10 Pro। और अगर आपको गेम खेलना है तो ये वाला फोन POCO X3 और अगर आपको 5G चाहिए तो Realme Narzo 30 Pro, that's it. ये भी है फ़ोन Realme X7, लेकिन भाई ये जो Realme X7 है इसके अंदर बहुत सारे कॉम्प्रोमाइजेज है, इसके लिए मैं ये फ़ोन रिकमेंड नहीं कर रहा। लाइक 800U processor है इसके अंदर, हेडफोन जैक नहीं है, सिक्सटी हर्ट्ज का डिस्प्ले है लेकिन एमोलेड है, तो ये एक फ़र्क पड़ जाता है। मैं ये फ़ोन को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ, तो आप लोग नहीं परचेज करो तो अच्छा है। उसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़े तो हमको इधर पे Mi 10i मिल जाता है, लगभग लगभग बीस हज़ार रुपये के आसपास मिल जाता है ऑफर वगैरह लगा के। तो भाई बीस हज़ार रुपये में बहुत अच्छा फ़ोन है, 5G फ़ोन है, एक अच्छा बैलेंस फ़ोन बना के रखा है। लेकिन भाई मैं अभी भी अगर आपको 5G फ़ोन चाहिए तो आप ये वाला फ़ोन परचेज कर सकते हो, कौन सा, Narzo 30 Pro। और अगर आपको 4G फ़ोन चाहिए प्राइस में तो मैं आपको Redmi ही रिकमेंड करूंगा। ये Mi 10i को स्किप करो, खाली कैमरा वगैरह ज़्यादा अच्छा है इसका। कैमरे की बात कर रहा हूँ तो भाई आप ये वीवो का फ़ोन ले सकते हो, Vivo V20, बीस हज़ार रुपये के आसपास, बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है। लाइक कैमरे के मामले में एक नंबर है। बाय the way सारे फ़ोन्स का ऑलमोस्ट अनबॉक्सिंग या तो फुल रिव्यू मैंने ऑलरेडी कर दिया है, इधर प्लेलिस्ट में आई कार्ड में दे दूंगा आपको, जो भी फ़ोन का फुल रिव्यू देखना है आप देख सकते हो। ये फ़ोन मेरे को बहुत अच्छा लगा, अगर आपको बीस हज़ार के आसपास ये फ़ोन मिल जाता है तो आप बिंदास परचेज कर सकते हो भाई, अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले है तो ये एक कॉन मेरे को लगा। बाकी अगर आपको मेन कैमरा का इंटरेस्ट है तो भाई बेस्ट कैमरा फोन मैं यही बोलूंगा। अब हम लोग अपना थोड़ा सा बजट बढ़ाते हैं, 20 से पच्चीस हज़ार के रेंज में अगर हम जाएंगे तो फिर यहाँ पे हमको ये वाला फ़ोन मिल जाता है, Samsung Galaxy F62 है और उसके बाद सैमसंग का ही फ़ोन है M51। तो अगर मैं बोलूँगा खाली आपका कैमरे में इंटरेस्ट और एकदम बाप डिस्प्ले चाहिए ना भाई, तो आप ये फ़ोन परचेज कर सकते हो भाई। इसका डिस्प्ले बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, लाइक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है ये फ़ोन का डिस्प्ले। ये सैमसंग का F62 है, क्या मतलब प्रोसेसर भी अच्छा है, ऐसा नहीं बोलूँगा बुरा प्रोसेसर है, 9825 जो है फ्लैगशिप प्रोसेसर बोला है उन लोगों ने, डिसेंट प्रोसेसर है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा बहुत अच्छा है। Seven thirty two G, seven thirty के आसपास ही मैं बोलूँगा इसका परफॉर्मेंस मिल जाता है हमको। अच्छा प्रोसेसर है, बहुत ज़बरदस्त कैमरा है और बहुत ही ज़बरदस्त डिस्प्ले है भाई, तो ये एक फ़ायदा हो जाता है। और सैमसंग का फ़ोन है तो भाई सैमसंग का नाम भी है। और अगर आपको पच्चीस हज़ार के नीचे गेमिंग फ़ोन चाहिए, गो विद iQOO 3 भाई। iQOO 3 पच्चीस हज़ार में मिल रहा है, तेईस चौबीस हज़ार में आपको ऑफर वगैरह आके मिल जाएगा। और चौबीस हज़ार रुपये में भाई बहुत ज़बरदस्त गेमिंग फ़ोन है। 865 processor, super AMOLED, 60 hertz display है, खाली ये एक कॉन है। बाकी इसके अंदर शोल्डर बटन्स है, इसके अंदर हेडफोन जैक है, जी हाँ, और इसके अंदर स्पीकर भी अच्छे हैं, और उसके बाद Battery भी अच्छी है, फास्ट चार्जिंग है, और मतलब ओवरऑल पैकेज बहुत ज़्यादा अच्छा है इसका, लाइक प्रीमियम फ़ोन है। तो अगर आपको गेमिंग फ़ोन खरीदना है तो iQOO 3 मैं आपको परचेस करने की एडवाइस दूंगा। और उसके बाद आपका अगर थोड़ा सा बजट और हो तो आप Mi 11X या फिर iQOO 7 की तरफ जा सकते हो, वो सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार में आपको मिल जाएगा। अभी फिलहाल प्री ऑर्डर चल रहा है तो Mi 11X कुछ सत्ताईस हज़ार रुपये के आसपास मिलेगा। तो भाई आप लोग वो बिंदास कंसिडर कर सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है वो for sure. And iQOO 7 भी आप कंसिडर कर सकते हो, वो भी गेमिंग वगैरह के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। सो, या अब अगर आप तीस हज़ार के ऊपर जाओगे तो वहाँ पर आपको तीन चार अच्छे अच्छे फ़ोन मिल जाते हैं। एक तो Vivo X60 है, उसके बाद आपको ये OnePlus 9R मिल जाता है, Mi 11X Pro मिल जाता है। तो भाई देखो सिंपल सी बात है, अगर आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए, बहुत अच्छा कैमरा भी चाहिए, ओवरऑल बैलेंस फ़ोन चाहिए और एक ट्रस्ट भी होना चाहिए, तो भाई आप OnePlus 9R ले सकते हो। ट्रस्ट फैक्टर है, सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है, ओवरऑल बहुत तगड़ा फ़ोन है। लेकिन अगर आपको कैमरे की तरफ ज़्यादा रुझान है, कैमरे की तरफ आपका ज़्यादा फोकस है, तो आप Vivo X60 की तरफ जा सकते हो। लेकिन गेमिंग वगैरह करना है मेनली, तो आप ये OnePlus 9R बिंदास परचेस कर सकते हो। और ये Mi 11X Pro भी जो है वो भी आप कंसिडर कर सकते हो। लेकिन मेरी क्लियर रिकमेंडेशन जो है वो OnePlus 9R की तरफ रहेगी। ये आपको थर्टी एट थाउजेंड के आसपास ऑफर वगैरह लगा के मिल जाएगा, तो थर्टी एट थाउजेंड में मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन भाई आपको Mi 11X Pro में ट्रिपल एट प्रोसेसर देखने को मिलता है, समझ रहे हो, ट्रिपल एट प्रोसेसर, उसमें एट सेवेंटी है, तो भाई ट्रिपल एट बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और मतलब गर्म तो होता है डेफिनेटली, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा डायल डाउन कर दिया गया है उसकी जो गर्माहट है। तो मेरे को लगता है भाई अगर आपको ट्रिपल एट वाला ही फ़ोन चाहिए तो आप ये Mi 11X Pro ले सकते हो, या फिर आप iQOO 7 Legend ले सकते हो। दोनों भी बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है भाई। और iPhone XR जो है वो थर्टी एट थाउजेंड के आसपास मिलता है, तो थर्टी एट थाउजेंड में अगर आपका थर्टी एट थाउजेंड के आसपास का बजट है तो आप वो फ़ोन भी कंसिडर कर सकते हो, बहुत अच्छा फ़ोन है अगर आपको आईफोन्स लेने हैं। अब यहाँ से हम अपना बजट और बढ़ाएंगे, तो अगर आपको पचास हज़ार के अंदर कोई अच्छा फ्लैगशिप फ़ोन चाहिए तो आप एस ट्वेंटी एफ ई ले सकते हो। लेकिन अब उसका कैमरा बहुत अच्छा है, ठीक है, कैमरा वगैरह बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है उसका। और सैमसंग का फ़ोन है, एट सिक्सटी फाइव प्रोसेसर है, अच्छा फ़ोन है, लेकिन एट सिक्सटी फाइव वाला लेना, पहले वाला नहीं है, फाइव जी वाला एडिशन जो है अभी वो वाला लेना, एस ट्वेंटी एफ ई वो ले सकते हो, या फिर आप iQOO 7 Legend लिख के काम चला सकते हो भाई, वो भी बहुत अच्छा फोन है, ठीक है, वो थोड़ा आपका कम पैसे में हो जाएगा। और आईफोन 11 भी जो है वो forty seven thousand, forty eight thousand के आसपास मिलता है, तो आप आईफोन 11 भी कंसिडर कर सकते हो फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास। बाकी वन प्लस नाइन जो है उसको बिल्कुल इग्नोर करो, बिल्कुल भी मत लेना, उसके अंदर ओ I S नहीं है, उसके अंदर प्लास्टिक बॉडी है, तो उसको इग्नोर करो। अब आपका बजट और बढ़ता है पचास हज़ार के ऊपर से सत्तर हज़ार तक के आपको फ़ोन लेना है, आंख बंद करके one plus nine pro purchase कर लो भाई, एक नंबर फ़ोन है, ज़बरदस्त कैमराज है उसके, और उसके बाद जो ओवरऑल फ़ोन है भाई बहुत अच्छा है वन प्लस नाइन प्रो। अगर आपका पचास से लेके सत्तर में बजट है और उसके ऊपर अगर आपका बजट जाता है, लाइक आपके पास एस ट्वेंटी वन प्लस का ऑप्शन है, एस ट्वेंटी वन प्लस काफ़ी अच्छा है, एस ट्वेंटी वन मत लो, थोड़ा सा मेरे को छोटा लगता है वो, अगर आपको छोटे फ़ोन पसंद हो आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, लेकिन एस ट्वेंटी वन प्लस जो है वो बहुत अच्छा फ़ोन है, वो आप कंसिडर कर सकते हो, या फिर आप नाइन प्रो पे ही आ, काम चला सकते हो, नाइन प्रो भी बहुत अच्छा है, ठीक है, तो नाइन प्रो ही आप ले सकते हो, एस ट्वेंटी वन प्लस ले सकते हो। और उसके बाद आपका थोड़ा और बजट है तो भाई आप आईफोन 12 ले सकते हो, best phone है भाई, बहुत ज़बरदस्त फ़ोन है। बाय द वे फिलहाल जो आप ये वाली वीडियो देख रहे हो ये आईफोन 12 से ही शूट हो रही है, तो भाई इसके वजह से आप समझ जाओ इसकी क्वालिटी कैसी है भाई, बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ोन है आईफोन 12। बाकी ओवरऑल मेरे को इतना ही फ़ोन्स के बारे में आपको रिकमेंडेशन देना था। देखो सिंपल सी बात है, मैं शॉर्ट में बताता हूँ, आपका कम बजट है दस हज़ार के नीचे Realme Narzo thirty A, दस हज़ार के ऊपर बजट है पंद्रह हज़ार तक के Redmi Note 10, उसके ऊपर बजट है 5G फ़ोन चाहिए Realme Narzo 30 Pro। अगर आपको 5G से मतलब नहीं है तो Redmi Note 10 Pro। अगर आपको गेमिंग फ़ोन चाहिए बीस हज़ार के नीचे POCO X3 Pro। अगर आपको एकदम भारी सेल्फी कैमरे वाला फ़ोन चाहिए तो वीवो का फ़ोन। और अगर आपको गेमिंग फ़ोन चाहिए पच्चीस हज़ार में तो भाई iQOO 3। अगर आपको ओवरऑल बहुत ही ज़्यादा बैलेंस्ड, बहुत ही अच्छा फ़ोन चाहिए चालीस हज़ार के आसपास OnePlus 9R। अगर आपको अच्छा डिसेंट फ़ोन, बहुत जबरदस्त क्वालिटी का ट्रिपल एट प्रोसेसर वाला चाहिए तो आपको Mi 11X Pro, उसके बाद आपको iQOO 7 Legend मिल जाएगा। और अगर आपको अंडर थर्टी थाउजेंड में फोन चाहिए तो Mi 11X और iQOO 7 देख सकते हो। अगर आपको साठ पैंसठ हजार में फोन चाहिए तो आप OnePlus 9 Pro ले सकते हो। उसके ऊपर जाना है तो S twenty one plus and आपके पास आईफोन ट्वेल्व का ऑप्शन है। अब उसके ऊपर भी जाना है तो भाई आईफोन ट्वेल्व प्रो मैक्स का ऑप्शन है या फिर एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा का ऑप्शन है। तो बस यही था पूरे ऑप्शन आपके पास, मैंने आपको सारी बातें बता दिया। मोस्टली जो ये सब वीडियोस देखेंगे उनके लिए ये जो सारे फोन है अंडर थर्टी थाउजेंड में ही ज्यादा लोग लेना प्रेफर करते हैं, तो भाई उनके लिए तो मैंने एकदम क्लियर क्लियर ऑप्शन दे दिया है। Narzo thirty A, Note ten, Note ten Pro Max, उसके बाद POCO X3 Pro और फिर ये अपना iQOO 3 और वीवो का फ़ोन और ये OnePlus 9R। तो या इतना ही बोलना था। शायद आपको ये वीडियो का फॉर्मेट पसंद आया होगा। देखो मैं फर्स्ट टाइम ऐसा कोई वीडियो बना रहा हूँ, मैंने अभी आज से पहले ऐसा कोई वीडियो नहीं बनाया। तो अगर आपको ऐसे वीडियोस पसंद आते हैं भाई, देखो बहुत मतलब इसमें एक एक फ़ोन का इतना बीस पच्चीस फ़ोन हो गया, ठीक है, सबका एक एक स्पेसिफिकेशन जानो, उसके बारे में सब रिसर्च करो, फिर बताओ, तो थोड़ा सा टाइम लगता है। तो भाई थोड़ा मेहनत लगती है भाई, डेफिनेटली एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दो और मेरे को बताओ कि मैं इसमें और क्या इंप्रूवमेंट ला सकता हूँ, आप लोगों को बता सकता हूँ। सो मैं डेफिनेटली वो लाने की ट्राई करूँगा। बस इतना ही बोला था मुझे इस वीडियो में। आई होप आपको पसंद आएगी। पसंद आई तो like share subscribe. Thank you so much for watching this video guys, bye.